Hi twelfties, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइस आज के इस वीडियो में हम अपनी बुक यानी कि इंडियन इको की बुक में से चैप्टर नंबर थ्री करने वाले हैं, जिसका नाम है liberalisation, Privatisation एंड Globalisation. ये इसका नाम है चैप्टर का। और गाइस आज की इस वीडियो में हम इसी का मतलब समझेंगे। Liberalisation, privatisation and globalisation guys जिस पॉलिसी के अंदर आता है उस पॉलिसी को बोलते हैं New Economic Policy. न्यू बोले तो नई, economic policy, नई इकोनॉमी के लिए जो पॉलिसी बनाई जा रही है उसको बोलते हैं New Economic Policy. तो यानी कि ये पॉलिसी इतनी इंपॉर्टेंट थी गाइस कि इससे हमारी नई इकोनॉमी बनने वाली थी। यानी कि जो अभी तक आज़ादी के बाद से उन्नीस सौ नब्बे या इक्यानवे तक का समय तो जो था हमारा वो बीत चुका था, पुराना समय था। अब हमारी इकोनॉमी पूरी तरीके से चेंज होने वाली थी और इस पॉलिसी का नाम क्या था? New Economic Policy, जो कब आई थी गाइस? जुलाई 1991 में आई थी। ठीक है, अब ये क्यों आई थी गाइस, ये मैंने प्रीवियस वीडियो में भी बताया था कि सात बिलियन डॉलर का हमारी गवर्नमेंट यानी कि इंडिया की गवर्नमेंट ने लोन लिया था, किससे? वर्ल्ड बैंक से और इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड से। तो उन लोगों ने हमारे सामने तीन शर्तें रखी थी। पहली शर्त जो उनकी थी guys, removing restriction to private sector. उन्होंने बोला प्राइवेट सेक्टर के लिए जो रिस्ट्रिक्शंस आपने लगा रखी है ना कि नई कंपनी खोलोगे लाइसेंस लेना है, बढ़ाओगे कंपनी लाइसेंस लेना है, उन्होंने बोला रिमूव करो ये रिस्ट्रिक्शंस को प्राइवेट सेक्टर के लिए। तो हमने इनके लिए बनाई liberalisation पॉलिसी। Liberalisation पॉलिसी में ग-, अ, क्या किया था गवर्नमेंट ने गाइस कि लिबरल होना यानी कि छूट दे देना, रिस्ट्रिक्शंस को हटा दिया था। प्राइवेट सेक्टर के लिए जो रिस्ट्रिक्शंस थी, उनको बिजनेस खोलने के लिए लाइसेंस चाहिए होता था, बिजनेस बढ़ाने के लिए लाइसेंस चाहिए, बिजनेस को अगर डाइवर्सिफाई करना चाहते हैं, एक बिजनेस के साथ अगर कुछ और खोलने का मन कर गया उसके लिए लाइसेंस चाहिए, तो ह-, लाइसेंस ही लाइसेंस थे। उन्होंने बोला ये रिस्ट्रिक्शंस हटाओ, so removing restrictions to private sector. हमने उस पॉलिसी का नाम दे दिया liberalisation. सेकंड उन्होंने बोला यानी कि ये जो इंटरनेशनल पॉलिसी बनी थी, उन्होंने हमें इंडियन की गवर्नमेंट को बोला लोन तभी मिलेगा जब आप रिडक्शन करोगे in the role of government, यानी कि हर जगह पर पब्लिक सेक्टर काम खोल के बैठा है, गवर्नमेंट ही संभाले जा रही है, गवर्नमेंट ही कोई कंपनी खोल रही है <coughs> सॉरी। तो उन्होंने बोला कि गवर्नमेंट के रोल को कम करो भाई, प्राइवेट लोगों को भी रोल दो। तो ऐसा उन्होंने क्यों बोला था? ताकि बाहर के देश की कंपनियां हमारे देश में आ सके, एमएनसी जिसे आप जानते हो मल्टीनेशनल कंपनी कहते हैं, वो हमारे देश में आ सके। तो उन्होंने बोला भाई आप लिबरल तो हो जाओ, प्लस उसके साथ साथ प्राइवेट को रोल भी दो। रोल कैसा? अपने सेक्टर को थोड़ा सा रिड्यूस करो, अपनी ऑनरशिप को प्राइवेट सेक्टर को दो। आज के टाइम में गाइस क्या है, बिजली प्राइवेट हो चुकी है, सारी चीज़ें ऑलमोस्ट प्राइवेट हो चुकी है, ठीक है, बसें भी प्राइवेट हो चुकी है, रोड्स भी प्राइवेट हो चुकी है, हर चीज़ प्राइवेट हो चुकी है। तो इन्होंने बोला reduction in the role of government, तो हमारे देश ने पॉलिसी बना दी Privatisation. Privatisation में गवर्नमेंट की ऑनरशिप को ट्रांसफर किया जाता था किसमें? प्राइवेट हैंड्स में। सो वो लोग उसको फिर रन करते थे।
थर्ड गाइस उन्होंने बोला रिमूविंग ट्रेड रिस्ट्रिक्शन, अपने देश के अंदर ही अंदर ट्रेड नहीं करना, अब, अब हमें आपको पूरे यूनिवर्सल यानी कि इंटरनेशनल लेवल पर ट्रेड करना है। तो उन्होंने बोला तभी हम लोन देंगे, तो हमने बोला ठीक है, ऐसा कह रहे हो तो हम अपनी पॉलिसी ले आते हैं Globalisation. तो अब Globalisation में हम ग्लोबल हो गए, वर्ल्ड हमारे साथ ट्रेड कर सकता है, हम वर्ल्ड की अदर कंट्रीज के साथ ट्रेड कर सकते हैं। सो, हमारी ये तीन पॉलिसी आई थी, क्यों आई थी सब पता है कि ये पॉलिसी आई थी, बट क्यों आई थी, ये जो तीन शर्तें थी ना गाइज, इसको पूरा करने के लिए। तो उन कौन कौन सी पॉलिसी थी, liberalisation, Privatisation एंड Globalisation. कब आई थी, वन मार्क के क्वेश्चन में पूछा जाता है गाइज, जुलाई 1991 में आई थी। लिबरल में हमने क्या बोला, लिबरल होना है, छूट देनी है, रिस्ट्रिक्शंस को हटाना है, प्राइवेट सेक्टर को लेकर जो भी रिस्ट्रिक्शंस हैं, लाइसेंस को लेकर जो भी रिस्ट्रिक्शंस हैं। Privatisation में बोला कि ऑनरशिप को चेंज करना है, रिड्यूस करना है, किसके हाथ में जानी चाहिए, प्राइवेट सेक्टर। Globalisation में क्या बोला कि हमें अपनी इकॉनमी को ग्लोबल करना है, अपनी बाउंड्रीज को ओपन करना है with the world economy, so that कि हम उनके साथ और वो हमारे साथ ट्रेड कर सकें। ठीक है, अब ये तो था गाइस कि भाई हमारी ये पॉलिसीज थी, लेकिन इसके पीछे टू मेजर्स हमने लिए थे कि हमें क्या चेंजेस करने हैं, हमें क्या चेंजेस अपनी इकॉनमी में करने हैं। तो फर्स्ट स्टेबलाइजेशन मेजर लिया हमने कि हमें अपनी इकॉनमी को स्टेबल करना है। इसको हम शॉर्ट टर्म मेजर्स भी बोलते हैं, जिसमें हमने क्या कहा था कि भाई एक तो हमें स्टेबल करना है किस चीज़ को, जो महंगाई इन्फ्लेशन है उसको स्टेबल करना है। सेकंड हमें स्टेबल बनाना है अपने फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व को। सो हमारे पास सफिशिएंट फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व होना चाहिए, हमारी ऐसी पॉलिसीज हो। तो हमने स्टेबलाइजेशन को ध्यान में रखा। सेकंड जो हमने मेजर लिया गाइज वो था स्ट्रक्चरल रिफॉर्म। स्ट्रक्चर वाइज हमारी कंट्री को रिफॉर्म करने की ज़रूरत थी, जिसे हम लॉन्ग टर्म मेजर भी बोलते हैं। इसमें गाइस हमारी इकॉनमी को एफिशिएंसी में लेके आना था, यानी ये हमारी इकॉनमी को एफिशिएंट बनाना था कि प्रोडक्शन हो, कम कॉस्ट पे हो और चीज़ों का प्रोडक्शन हो। सेकेंड चीज़ गाइस रिमूविंग रिजिडिटी, जो कि हमने Globalisation में देखा, Privatisation में कि रिजिडिटी नहीं होनी चाहिए कि भाई देश के अंदर ही अंदर ट्रेड होगा, खोलो अपनी इकॉनमी को। सो रिमूविंग रिजिडिटी। तो हमने दो तरीके से मेजर्स लिए कि भाई ये ये तो हमारे काम होने ही चाहिए हमारी इन तीन पॉलिसीज़ की वजह से। तो ये पॉलिसीज़ के नाम आपको समझ आने चाहिए गाइस, लिबरल होना, Privatisation एंड Globalisation. और गाइस ये इसका बेसिक था। अब नेक्स्ट वीडियो से हम हर एक चीज़ में क्या-क्या उन्होंने काम किए थे वो पढ़ेंगे। आई होप गाइस आपको ये पार्ट समझ आया होगा, और अगर समझ आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना, अपने प्यारे से कमेंट्स करना, और यस अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से करना, और अपने डाउट्स आप मेरे से youtube और इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हो। इंस्टाग्राम पर मेरी आईडी है Tabita Massey. Thank you.